Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम ओम साई राम। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a card and pick a group reading लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में। टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि कौन से वो Life Style Changes आप कर सकते हो जिससे कि आप अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी लेकर आए, आपके गोल्स पूरे हों, आपकी मैनिफेस्टेशन रियलिटी में चेंज होना शुरू हो जाए। कई बार हम अपने रूटीन में कुछ तो ऐसा ऐड कर लेते हैं जाने अनजाने जो कि हमारी लाइफ से पॉजिटिविटी को धीरे धीरे करके निकाल देता है। प्लस हमारी मैनिफेस्टेशंस जो रहती हैं या जो भी हमारे गोल्स हैं वो उनको अचीव करने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगने लग जाता है, या कई बार तो लगता है कि अचीव हम कर ही नहीं पाएंगे। तो आज की रीडिंग में मैं वही देखने वाली हूँ कि आखिर आपका रूटीन कैसा है, आपको क्या अपने रूटीन में ऐड करना है, चीज़ों को, किन चीज़ों को और किन चीज़ों को बाहर निकाल देना है। ओके, क्योंकि ये पिक अ कार्ड रीडिंग है and pick a group reading है। ग्रुप्स आपको टाइम स्टैम्प पर मिल जाएंगे, आपके नेम के इनिशियल्स रहेंगे वो। और जो कार्ड्स की मैं बात कर रही थी, कार्ड्स मैं आपके सामने रख देती हूँ। ओके, हम्म, चलिए, सो ये वाला डेक मैं लूंगी, तो यहाँ से तीन कार्ड्स मैं निकालने वाली हूँ। एंड गाइज, इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप लोगों के जो कमेंट्स रहते हैं उन्हीं से टॉपिक निकालती हूँ मैं, तो अगर आप लोग मुझे शेयर करते रहेंगे कि कौन से टॉपिक्स आपको चाहिए तो मैं वीडियोस लेकर आ पाऊंगी। एंड करियर के अलावा भी, क्योंकि जब भी मैं ऐसे बोलती हूँ तो करियर के लिए तो आते हैं कमेंट्स, एंड जब मैं करियर के लिए रीडिंग्स लेकर आती हूँ तो फिर और बाद में उस वक्त बोलते हैं कि सिर्फ करियर का लेकर आ रहे हो या करंट फीलिंग का ही लेकर आ रहे हो, तो आपको एग्जैक्टली क्या देखना है आप लोग मुझे बताया करो। ओके, एंड हाँ, आप सभी लोगों को इन्फॉर्म करना था कि एक मैंने कम्युनिटी बनाया हुआ है, ग्रुप बनाया हुआ है, जहां पर आप लोगों के लिए प्रे कर सकते हो। एक्चुअली मुझे मेल्स आ रहे थे, अगर आपने कम्युनिटी पोस्ट नहीं देखा है सुबह तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगी कि कुछ टाइम से ऐसा हो गया है, काफी सारे मेल्स आने लग गए कि दी हमारे लिए प्रे कर दीजिए, हमारे फादर के लिए प्रे कर दीजिए, या मम्मा के लिए प्रे कर दीजिए, उनकी हेल्थ अच्छी नहीं है, इस तरीके से, पता नहीं कैसे। तो चैनल के जो लोग हैं, जो मेंबर्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, उनका तो समझ आता है, कुछ फैमिली से बाहर भी हैं तो उनको पता नहीं फैमिली मेंबर्स ने बताया है कैसे, उनको पता लगा है कि मैं ये करती हूँ हीलिंग वगैरह, तो मुझे मेल्स करते हैं, तो मैं कर रही हूँ उनके लिए प्रे कर रही हूँ। बट क्या होता है ना, ऐसे में अगर कलेक्टिव प्रेयर्स रहे तो ज़्यादा अच्छा रहता है। और वीडियो पर मुझे कई बार ऐसे कमेंट्स आते हैं कि दी हम, हमें अच्छा लगता है लोगों की हीलिंग करना, हमें अच्छा लगता है लोगों के लिए प्रे करना, हम हीलर बनना चाहते हैं, तो क्यों ना यहीं से शुरुआत कर दी जाए। मुझे ऐसा लगा कि सभी के लिए एक अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो एक कम्युनिटी मैंने तैयार करी है जो कि क्लोज है, यानी कि आप चैट नहीं कर सकते, बट वहां पर इकट्ठे रह सकते हो। तो अगर किसी का भी मेल आएगा मैं वहां पर मेल शेयर करूंगी कि भाई इनको दिक्कत है और इनके लिए हम सभी मिलकर प्रे कर सकते हैं। तो आपको वो पोस्ट मिलेगी और आप अपने तरीके से उनके लिए प्रे कर सकते हो, उनकी हीलिंग कर सकते हो। सब कुछ अनकंडीशनल है, क्योंकि वही है ना कि बहुत से लोग सोचेंगे हमें क्या फ़ायदा, तो फ़ायदा देखकर आपको ये नहीं करना है। फ़ायदा देखकर मैं भी नहीं करती, प्रे करती हूँ तो बस करती हूँ, ये सोच कर नहीं कि मेरा क्या फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि प्रेयर्स वही होती हैं। तो <laughs> अगर आप ये करना चाहते हो अनकंडीशनली, लोगों को हेल्प करना चाहते हो, लोगों को हील करना चाहते हो, आपको अच्छा लगता है ये करना, तो आप उस कम्युनिटी का हिस्सा बन सकते हो। उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, यस, ऑलराइट गाइस, तो अभी हम शेयर कर लेते हैं ऑप्शंस, बाकी जो बातें बाद में करेंगे। सो ये पहला ऑप्शन है आपके लिए। <laughs> एक तो यहीं से आपको मिल गया है जवाब, सिंप्लीफाइंग योर लाइफ। दूसरा देखते हैं क्या ऑप्शन है, this is the second option. तीसरा देख लेते हैं क्या है। मैं तीनों कार्ड्स ना आपको पास में करके दिखा दूंगी, आप लोग चिंता नहीं करो। बहुत से लोग बोलते हैं मैं दिखाई नहीं दिया। ये थर्ड ऑप्शन है, तो पास से दिखा देती हूँ। ये हैं आपके कार्ड्स। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो पॉज कर सकते हैं, आराम से इन पर मेडिटेट करिए एंड then एक या दो आप कार्ड्स सिलेक्ट कर सकते हो और रीडिंग आप अपनी देख सकते हो। देखेंगे कि क्या चेंजेस आपको अपने लाइफ स्टाइल में करने हैं, रूटीन में करने हैं। ऑलराइट, जनरल रीडिंग है गाइस, जनरल रीडिंग के जैसे आपने इसको देखना है और ये एक Timeless reading है, आप कभी भी देख सकते हैं। genderless रीडिंग इसको कोई भी देख सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर जरा भी भेदभाव नहीं होता, तो आप किसी भी धर्म या जाति के फर्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। इसके अलावा कोई जानकारी चाहिए डिस्क्रिप्शन आप लोग चेक करें एंड, uh, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से कर दें। ओके, चलिए गाइस शुरू करते हैं हमारी रीडिंग, देखते हैं कि सभी लोगों के लिए क्या कुछ आता है। बट हाँ, जो भी गाइडेंस आता है कृपया करके उसको फॉलो करें और कुछ दिनों तक फॉलो करें। ओके, ऐसा नहीं कि एक दो दिन ट्राई करना है उसके बाद छोड़ देना है, ऐसा नहीं करना है। थोड़ा टाइम लगता है चीज़ों को चेंज होने में, है ना। चलो, ऑल the best. Hey guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये वाला कार्ड, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या चेंजेस आपको करने हैं अपने लाइफ स्टाइल में, सो that आप पॉजिटिव रह सकें और आपके जो अधूरे काम हैं वो पूरे हो सकें। क्या कुछ आप करते हैं जिसमें आपको चेंजेस करने की ज़रूरत है।
Eight of Cups, Seven of Swords, Knight of Pentacles. Okay, Nine of Pentacles. Mm-hmm. Okay, sage का भी यहाँ पर कार्ड आया है। Then we have universe, we are all just stardust. Okay, एक कार्ड यहाँ पर और है जो कि मैं लेना चाहूंगी, ये वाला feeder, meditation, learning and teaching. Mm-hmm. Rejection, mysticism, Release the need to complain. Uh, be open to spiritual guidance. और कुछ कार्ड्स मुझे बाद में देखने पड़ेंगे क्योंकि इससे ज़्यादा कार्ड्स निकाले तो दिखेंगे भी नहीं ठीक से। सोक इन बात। ओके, तो पहले इतने कार्ड्स मैं डिस्कस कर लेती हूँ, उसके बाद में फिर कुछ और देखेंगे। तो सबसे पहला मैसेज आपके लिए ये है कि अभी हाल फिलहाल में आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा लो है। ये सबसे ही पहले आपके लिए एट ऑफ कप्स आया, देन सेवन ऑफ सोर्ड्स आया, विच मीन्स आप बचने की कोशिश कर रहे हो। अभी आपका मन ऐसा होगा, मूड ऐसा होगा कि आपको किसी से बात नहीं करना, किसी से कुछ डिस्कस नहीं करना। अगर आपसे कोई बात करना चाह रहा है, अगर आपको कोई कॉल कर रहा है, मैसेज कर रहा है, तो आप उनको रिप्लाई नहीं करना चाहते, आप उनको फेस नहीं करना चाहते, आप किसी पार्टी में, फंक्शन में नहीं जाना चाहते, आप कहीं घूमने फिरने भी नहीं जाना चाहते, क्योंकि आपको लगता है कि कोई भी जगह, कोई भी इंसान आपको अभी खुश नहीं रख सकता है। बहुत ओवर थिंक कर रहे हैं, बहुत कुछ माइंड में चल रहा है, किसी पर भी भरोसा नहीं है। ऐसा लग रहा है कि जो भी लोग आपको मिलेंगे सिर्फ आपको तकलीफ देंगे, आपको धोखा देंगे। उसके अलावा लोगों का आपसे मिलने का कोई और इंटेंशन हो ही नहीं सकता। सभी का इंटेंशन गलत है, लोग गलत हैं और सिर्फ आपको इमोशनल लेवल पर वीक करने के लिए आते हैं। सो, ऐसा नहीं है कि आप uh, कुछ प्लानिंग नहीं कर रहे फ्यूचर के लिए, सोच नहीं रहे हो, लेकिन वो स्पीड बहुत स्लो है, बहुत ही धीमी। कुछ ऐसा सा है कि ठीक है, ऐसे मुझे कुछ करना नहीं है, अब ऐसे में जो हो जाए खुद से तो हो जाए, या थोड़ा बहुत कुछ मेहनत करनी है तो ठीक है, किसी किसी से बात करिए, जैसे फैमिली में किसी से बात कर ली, फैमिली, मुझे ऐसा लग रहा है अगर आप फैमिली से दूर रहते हो तो फैमिली मेंबर से भी ज़्यादा बात नहीं करते, किसी से बात कर लेते हो, घर का कोई मेंबर है तो उससे बात कर ली। तो इस टाइप का भी हाल फिलहाल में आपका मन हो रखा है, उदास है बहुत एंड हो आप हर्ट दिख रहा है। और ये कई रीजन से हो सकता है कि मान लीजिए आपकी जॉब नहीं है, आप इंटरव्यूज दे रहे हो, वहां पर आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है, या आप बिजनेस प्रपोजल्स लेकर जाते हो, पार्टनरशिप करनी है, किसी के साथ में कोलैबोरेट करना है, तो वहां पर बात नहीं बन रही। आ, अपना टैलेंट आप दिखाने की कोशिश कर रहे हो लोगों को, तो टैलेंट आपका कोई देखना नहीं चाहता, या देखते भी हैं तो वो बोल देते हैं कि इससे कुछ नहीं हो सकता, इसी का, इससे किसी का फ्यूचर नहीं बनेगा, आपका भी नहीं, हमारा भी नहीं, टाइम वेस्ट है, राइट। अगर रिलेशनशिप में हो, अगर फ्रेंडशिप कर रहे हो तो उसमें भी वही दिक्कत आपको फेस करनी पड़ रही है। आपको लगता होगा कि कोई आपके इमोशंस को नहीं समझ रहा।
मे बी आपका डेस्टिनी नंबर टू हो, मे बी आपका डेस्टिनी नंबर एट हो, मे बी आपका डेस्टिनी नंबर नाइन हो, एट एंड नाइन का कॉम्बिनेशन हो सकता है, टू एंड सेवन का कॉम्बिनेशन हो सकता है, राइट। ये कॉम्बिनेशन मुझे लग रहा है आपका होगा। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं अभी हाल फिलहाल में आप फेस कर रहे हो और आपको ऐसा लग रहा है कि आप कुछ भी ट्राई करोगे कहीं से कुछ होने वाला नहीं है। सो अभी किसी से बात नहीं करनी और दूर हट जाना है और बहुत शिकायतें हैं मन में लोगों के लिए। पास्ट में भी मेरे साथ ये हुआ, किसी ने ये किया, अभी भी कर रहे हैं कुछ ना कुछ, आ, मुझे समझते नहीं, एंड ये सारी चीजें कहीं ना कहीं आपके मन में हाल फिलहाल में चल रही हैं। ओके, बट क्या है कि ये जो एनर्जी है ये हेल्पफुल नहीं है, काम नहीं आएगी। ये इस एनर्जी का आना, मैं आपको दोष नहीं दे रही कि ऐसा क्यों आपने ऐसे मन में सोचा ही क्यों, आपने क्यों सोचा कि लोग बुरे ही हैं, आपने क्यों सोचा कि आपको अकेले रहना चाहिए, वो नहीं है, क्योंकि बार बार रिजेक्शन मिलता है, बार बार लोग आपको हर्ट करते हैं, तो इस जगह पर तो आप जाते हो, एट ऑफ कप्स में आप जाते हो। लेकिन मेरा मानना ये है कि अगर परिस्थितियां ऐसी बनती हैं और अगर आप इस एनर्जी में भी जाते हो तो उसका कोई ना कोई रीजन है। कितना भी बुरा समय हमारे जीवन में आएगा ना, वो किसी रीजन से ही आएगा। ऐसा नहीं है कि हमें पनिशमेंट मिल रही है। जो भी बुरा टाइम हम फेस करते हैं ना, वो पनिशमेंट नहीं होता। या तो वो हमारी क्लींजिंग होती है, पर्जिंग होती है, या फिर हमें कुछ सिखाया जा रहा होता है। किस्मत बुरी है ऐसा नहीं है। ये लो <laughs> वन सेकेंड ना। Hi guys, I am back. यहाँ ढोल बज रहे थे, ढोल। <laughs> ओके, हाँ जी, तो मैं आपको बोल रही थी कि ये जो भी बुरा टाइम आता है, जो भी टावर मोमेंट्स आते हैं, जो आप लोग बोलते हो ना, तो उनके आने का कारण ये नहीं है कि आपकी किस्मत बुरी है। और मुझे पता है मैं ये बात बोल रही हूँ, अभी भी लोग, कुछ लोग कमेंट करेंगे कि नहीं किस्मत बहुत बुरी है तभी ऐसा हुआ। आपको ये परसेप्शन चेंज करना होगा अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आए, में blessings आए, में अबंडेंस आए। ठीक है, मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप अपना एटीट्यूड चेंज नहीं करेंगे, अपना परसेप्शन ऐसा ही रखेंगे, ऐसे ही रोते रहेंगे, दुखी रहेंगे, तो रीडिंग एनर्जी ऐसी ही आती रहेगी। आप समझ रहे हो ना मैं क्या बताने की कोशिश कर रही हूँ। आपको फाइट करना पड़ेगा, आपको फेस करना पड़ेगा। लाइफ ऐसी है और हमें उसको वैसे ही एक्सेप्ट करना है और हमें सीखना है कि इन चैलेंजेस के साथ भी हमें खुश कैसे रहना है और हमें कैसे विक्ट्री पानी है। ठीक है, तो एक तरीका अपनाएंगे, अगर वो काम नहीं करता है तो दूसरा अपनाएंगे। ऐसा नहीं है कि हम रोने बैठ जाएंगे और बोलेंगे कि हमने हार मान ली, अब हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि उससे भी कुछ नहीं मिलेगा, उससे सिर्फ चीजें बिगड़ेंगी। अगर आप ऐसे हार मान के बैठ जाओगे तो क्या होगा, धीरे से आप डिप्रेशन में जाओगे और डिप्रेशन में जाने के बाद में ऐसा हो जाएगा कि आप दूसरों पर निर्भर हो जाओगे, क्योंकि हेल्थ खराब होती है।
और हम सभी को ये नहीं चाहिए कि हम किसी पर निर्भर रहें, राइट? मैं डिप्रेशन में जा चुकी हूँ, मैं हॉस्पिटल भी जा चुकी हूँ, तो मुझे पता है कि क्या होता है। तो इसलिए यही हमारे लिए बेहतर है कि जो भी परिस्थितियां हैं हम उनको हंसकर पहले तो देखें, जानें, समझें, सीखें और उन्हीं में खुश रहने की प्रैक्टिस करें। ओके, आपको मजबूत बनना पड़ेगा। अगर आप ये कहो कि नहीं हम ये ऑप्शन नहीं पिक करते, हम कमजोर बनेंगे, तो वही है कि हालात और बिगड़ जाते हैं, ठीक है ना। तो अगर आप, क्योंकि आप दीदू दीदू बोलते हो मुझे कमेंट में, दीदी बोलते हो, बोलते हो बड़ी बहन है, कुछ लोग बोलते हो कि मम्मा जैसे लगते हो, तो फिर आपको सुनना चाहिए। मैं कुछ सोच कर ही आपको बोल रही हूँ, राइट? अपना एक्सपीरियंस जो रहा है वो शेयर कर रही हूँ, ऐ ही नहीं बोल रही कि बस हाँ आपको दुख है, परेशानी है, लेकिन मैंने किताबों में पढ़ा है कि ऐसा होना चाहिए तो मैं यहाँ पर लोगों को बता दूँ। नहीं, किताबों वाली बात नहीं बता रही, जो मैंने खुद किया है वो आपको बता रही हूँ। ओके, तो ऐसा है। तो यहाँ पर एक्चुअली कार्ड्स में क्या आया है, कार्ड्स में ये आया है कि थोड़ा सा अपना ये एटीट्यूड चेंज करने की कोशिश करो थ्रू मेडिटेशन। सबसे पहले मेडिटेशन करो। आपने रूटीन में अगर आपने मेडिटेशन को जगह नहीं दी है तो मेडिटेशन को जगह दो। अब बहुत से लोगों का सवाल रहता है कि भाई हम एक दो घंटे निकालकर मेडिटेशन नहीं कर सकते। किसने ये बोला कि आपको एक और दो घंटे तक मेडिटेशन करना है? सिर्फ दो मिनट दे दो शुरू में, दो मिनट दो, फिर धीरे धीरे करके तीन हो जाएंगे, चार हो जाएंगे, पांच हो जाएंगे, ठीक है। और फिर आधा घंटा एक घंटा भी हो जाएगा जब आप उसको एंजॉय करने लग जाओगे। हमेशा याद रखो, मेडिटेशन कोई काम नहीं है जो आप घसीटोगे। मेडिटेशन जो अच्छे से करते हैं ना, जिनको प्रैक्टिस है उनसे पूछो कि कितना आनंद आता है उस स्टेज पर। <laughs> ओके, बहुत से लोग बोलते हैं ना कि हमें डिप्रेशन दूर करना है तो हम ड्रिंक करेंगे, राइट, हम स्मोक करेंगे, कि नशा होता है तो हम उसको भूल जाते हैं। वो नशा अनहेल्दी है, ये वाला जो नशा है ना ये हेल्दी है। तो मेडिटेशन काइंड ऑफ नशा ही है, लेकिन ये हेल्दी है क्योंकि ये आपको आपसे जोड़ता है, आपको आपसे दूर नहीं करता। बाकी की जो चीजें आप यूज करते हो ना, नशा करना या क्लब्स जाना या वो सारी चीजें, क्योंकि हम बहुत निगेटिव होते हैं उस समय, हमें अच्छा महसूस करने के लिए जो हमारे सामने आ जाता है और जो आसान होता है हम वो पिक कर लेते हैं। तो अगर हम डिप्रेशन में हैं, तकलीफ में हैं, अगर हम मेडिटेशन करेंगे तो हमें लगता है बहुत मेहनत लगेगी, तो क्या करते हैं, ड्रिंक कर लेते हैं, राइट। कुछ लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा टीवी देखने लग जाते हैं, लैपटॉप पर टाइम बिताते हैं, यूट्यूब पर, नेटफ्लिक्स पर टाइम बिताने लग जाते हैं कि हम भूल जाएं हमारे साथ जो हुआ है। बट उससे क्या होता है, परिस्थिति और बिगड़ जाती है। है वो आसान क्योंकि आप आसानी से उस तक पहुंच पा रहे हो, लेकिन फिर उसके जो आ, परिणाम निकलते हैं ना वो बहुत भारी पड़ते हैं फिर आप पर।
तो आपको नशा ही करना है तो मेडिटेशन का करो, ठीक है। कुछ लोगों के लिए मैं बोलती हूँ भक्ति करो, तो ये किसी ना किसी तरीके से आपको हेल्प करेगा। चैंटिंग करो, ये सारी चीजें करो, लेकिन चैंटिंग और भक्ति नहीं करनी है देन मेडिटेशन करो, ठीक है। अगर अपनाना ही है कुछ ऐसा तो ये अपनाओ जो हेल्पफुल है। तो ये आपके दिमाग को शांत रखता है, आपके स्ट्रेस को कम करता है, आपको एंजाइटी से बाहर निकालता है, आपको क्लैरिटी देता है, आपकी हेल्थ अच्छी करता है और आपको जो सही करना है लाइफ में हमें वो सिखाता है मेडिटेशन। क्योंकि आपकी आत्मा आपको बताती है कि क्या सही है क्या गलत है। आप मेडिटेशन के थ्रू कनेक्ट हो जाते हो आपकी सोल से, सोल को पता है सही क्या है गलत क्या है, तो कोई भी गलत काम आप करोगे नहीं और दूसरों को भी करने नहीं दोगे, इतनी स्ट्रेंथ आपके अंदर आ जाएगी, ठीक है। तो मेडिटेशन सबसे पहले अपने रूटीन में आपको इंक्लूड करना है, कैसे भी करके टाइम निकालो, फाइव मिनट्स या टू मिनट्स आपको अपने मेडिटेशन के लिए देने हैं। शुरू शुरू में हो सकता है आपको थोड़ा सा ये लगे कि चक्कर आ रहा है, भारीपन है, ये सब कुछ लगेगा, लेकिन ठीक हो जाएगा, उसको छोड़ना नहीं है, ओके। दूसरा, आ, कोशिश करिए शिकायतें कम करने की। किसी ने आपके साथ बुरा किया है, हाँ वो हमने देखा कि उसने किया, उस चीज का दर्द भी है अंदर, लेकिन शिकायत नहीं करनी है। क्या, क्या सोचना है ऐसे में? सोचना ये है कि इस व्यक्ति ने मेरे साथ ऐसा किया क्योंकि या तो मेरा कोई पास्ट लाइफ कर्मा रहा होगा या फिर इससे मुझे कुछ सीखना है। जैसे लोग मेरी जब आलोचना करते हैं ना, और कई बार मैं पोस्ट आपके साथ में शेयर करती हूँ, तो पोस्ट शेयर करने का मतलब ये नहीं होता कि मैं उसको पकड़ के बैठ जाती हूँ। पोस्ट मैं शेयर करती हूँ सो that मैं लोगों को बता सकूँ कि भाई ऐसी चीज़ें हो रही हैं, आपको अगर तकलीफ है तो आप मुझे बता दो। और मेरे फैमिली मेम्बर्स इतने अच्छे हैं कि मुझे पूरा सपोर्ट करते हैं, मुझे अच्छा फील करवाते हैं, और जिसकी वजह से है मेरे अंदर स्ट्रेंथ, या फैमिली की वजह से है। बट पर्पज़ ये होता है कि मैं उन तक ये मैसेज पहुंचाऊं कि भाई आपको जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, आई uh, मीन ये जो मैंने किया उसकी मिसअंडरस्टैंडिंग आपको हुई है, ऐसा नहीं कि मैं उसको पकड़ के बैठी हूँ लगातार लोगों से शिकायतें करूँ, उसने मेरे को ऐसा बोला, उसने मेरे को ऐसा बोला, नहीं। अगर आप ये करोगे ना तो जिनसे आप शिकायत कर रहे हो उनकी नज़र में भी आप ऐसा हो जाएगा कि अरे आप कितने कमज़ोर हो, और आपको भी शिकायतें करते करते एक टाइम पर लगेगा कि यार क्या यही मैं लाइफ में करती रहूँ, एंड इट वॉन्ट हेल्प. आखिर में ना इट वॉन्ट हेल्प. अगर आप बहुत शिकायतें करके आपको लगता है कि आपकी हेल्प हो जाएगी, कोई हेल्प नहीं करता, ठीक है। तो अपनी ये जो हैबिट है ना, ये अपने अंदर से निकालो। किसी ने कुछ बोला तो किसी को शिकायत करनी है, नहीं करनी है। सीखना है और दूसरों को सिखाना है, लर्निंग एंड टीचिंग, ओके, ये आपको बोला गया है। Meditation, then learning and teaching, release the need to complain. छोड़ दो शिकायत करना, छोड़ दो।
तो ये तीन चीजें आपको अपने लाइफ स्टाइल में डालनी है। मतलब अगर ये चीज आप कर रहे हो, इसको हटा दो, इसको डाल दो और इसको भी डाल दो, ठीक है। Then कुछ हल्की फुल्की चीजें हैं जो कि आप कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया सोक इन अ बाथ। तो जब आप नहाने के लिए जाते हो ना, आप सॉल्ट वाटर का यूज कर सकते हो, क्लींजिंग आइटम्स जैसे क्रिस्टल्स का यूज कर सकते हो एंड एनर्जाइज्ड कैंडल्स का यूज कर सकते हो। अगर आप लोगों को एनर्जाइज्ड कैंडल्स चाहिए तो मैं आपको बता सकती हूँ आप कहाँ से ले सकते हो। ओके, मेरे पास नहीं है, लेकिन जहां पर आपको अच्छी मिलेंगी वो मैं आपको बता सकती हूँ। Then, uh, आप लोग चाहें तो धूप वगैरह भी अपने बाथरूम में रख सकते हो, या डिफ्यूजर जो आता है ना, डिफ्यूजर मेरे पास नहीं है, आप अमेजन या फ्लिपकार्ट पर कहीं तो मिलेगा, तो डिफ्यूजर आप अपने बाथरूम में लगा सकते हो। तो जब आप नहाने के लिए जाते हो ना, तो थोड़ा सा रिलैक्स आपको वहां पर होना है। एक तो ये चीज कर सकते हो अपने लाइफ स्टाइल में। ऑफिस जाते हो तो शाम को जब घर वापस आते हो उस वक्त ये कर सकते हो, राइट। पॉजिटिव अफर्मेशंस दूसरा आप कर सकते हो कि जितने पॉजिटिव अफर्मेशंस आप चैन कर सकते हो आप करो। आप गूगल पर देख लो, आप एक सुपर ऐप करके है, चाहे तो वो इंस्टॉल कर लो, आ, इन जगहों पर आपको अफर्मेशंस मिलेंगे। नहीं तो जो मैं कम्युनिटी में डालती हूँ वो आप सेव कर सकते हो, बहुत से लोग तो वही सेव कर लेते हैं। तो पॉजिटिव अफर्मेशंस आपने बोलने हैं, कब बोलने हैं? सुबह उठते ही। जैसे आप सुबह उठे सारे अफर्मेशंस वगैरह आपने बोले, उसके बाद काम शुरू किया, ओके। और जिन लोगों ने क्रिस्टल्स लिए हैं ना मुझसे, उनको तो एक कार्ड मिला होगा अफर्मेशंस का, जो कि सेवन चक्रा को क्लींस एंड बैलेंस करता है। तो आप वही बोल सकते हो अगर आपके पास कार्ड है। अगर आपने उड़ा दिया उसको तो नहीं कह सकते कुछ, लेकिन अगर आपके पास है तो ये कर सकते हैं। एंड वॉच अ मूवी, और हफ्ते में एक दिन आपको कोई तो एक अच्छी सी मूवी देखनी है, ये नीड है आपकी, ठीक है। ये यूनिवर्स की तरफ से मैसेजेस हैं कि आप करिए। मूवी देखना कोई गुनाह नहीं है, अच्छे मूवीज देखिए जिनसे आपको कुछ सीखने को मिले, या कॉमेडी मूवीज देख सकते हो जिनसे मन थोड़ा अच्छा हो। मैं तो हॉरर देखती हूँ <laughs> सच्ची, पता नहीं मुझे मजा आता है कि मुझे डर नहीं लगता, तो मुझे लगता है कि ओके आगे क्या होगा। मतलब हॉरर में भी जैसे the none मैंने देखी है तो हम लोग साथ में बैठ के देखते थे तो थोड़ी मस्ती हो जाती थी, ऐसा है। तो कुछ भी ऐसा जो आपके मूड को अच्छा करे। तो ये कुछ चीजें अगर आप अपने लाइफ स्टाइल में ऐड करते हो, अभी आप पूरा अपना स्केड्यूल बना लो कि मुझे ये इस दिन ये करना है, ये करना है, ये करना है। मेडिटेशन तो हर दिन करना है, उसको तो छोड़ना ही नहीं है। दूसरा जो मैंने कहा कि शिकायतें कम करो, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं आपका नुकसान होगा, तो वो देखो अगर आपके साथ कुछ गलत होता है तो उससे सीखना है और उसके बाद किसी और को सिखाना है, और आगे से वो चीज ना हो इसके लिए अपनी बाउंड्रीज सेट करनी है, ठीक है। एंड then जो हल्की फुल्की चीजें हैं वो मैंने आपको बता दिया। एक मूवी आपने देखनी है हफ्ते में, संडे का दिन देख लो या सैटरडे का। एंड uh, आपको जब नहाने के लिए आप जाते हो स्पेशली, वो हो सकता है उस वक्त काफी ज्यादा रिलैक्स होते हो या होना चाहिए।
ये सबके लिए अलग टेक्निक्स काम करती हैं। तो आप अपने पानी में आप थोड़ा सा हल्दी या सॉल्ट डाल सकते हो, जो आप चाहें तो मेरे स्टोर पर देख सकते हैं, आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो सॉल्ट्स हैं वो मिल सकते हैं। अदरवाइज आप क्रिस्टल डाल सकते हो, जो एनर्जाइज्ड कैंडल्स हो सकती हैं, अगर आपको मिल जाए तो वो रख सकते हो। एंड इसके अलावा धूप वगैरह लगा सकते हो, या डिफ्यूजर जो मैंने बोला वो बाय कर सकते हो। एंड पॉजिटिव अफर्मेशंस, इसकी चाहे तो अगर आपको कोई बुक वगैरह मिलती है या कार्ड्स मिलते हैं तो वो आप बाय कर लो, अगर आपको मिलते हैं तो आप देख लो, क्योंकि गिफ्ट्स शॉप पर शायद मिल जाए या अमेजन पर मिलते होंगे अफर्मेशंस करके आप देख लेना पॉजिटिव अफर्मेशंस। तो कार्ड्स मिलते हैं ना, तो रोज एक कार्ड निकाला, उसको पढ़ा, अपने बैग में डाल लिया, पूरा दिन जब चाहा निकाल के पढ़ा, अपनी टेबल पर रख दिया, ठीक है, ये आप कर सकते हो। तो ये चेंजेस अगर लेकर आप आते हो ना, तो एक बड़ा परिवर-, बड़ा, अ, सकारात्मक परिवर्तन आप अपने जीवन में देखोगे। जो भी आपके अफर्मेशंस हैं आप देखना, अ, आपकी मैनिफेस्टेशन को कहीं ना कहीं रियलिटी में चेंज करना शुरू कर देंगे। आपका जो मेडिटेशन है वो कहीं ना कहीं आपके स्ट्रेस को कम कर देगा। एंड जो आपके कंप्लेन करने की आदत है, जब आप वो छोड़ोगे तो कहीं ना कहीं जो ऑरा है वो आपका क्लींस होना शुरू हो जाएगा। हम्म, ये सारी चीज़ें लिंक्ड हैं, तो आप ये करिएगा। ऑलराइट, तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट में ज़रूर से बताएं। और आपको क्या चाहिए वीडियोस में, अ, और ज़्यादा, वो भी मुझे बस यहाँ पर शेयर कर सकते हैं, तो मैं लेकर आऊँगी। Thank you so much, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये वाला कार्ड, तो चलिए देखते हैं आपके लिए क्या कुछ निकल कर आता है, क्या चेंजेस आपको करने हैं आपके लाइफ स्टाइल में, क्या ऐड करना है, क्या निकाल देना है, ये देखेंगे। थ्री ऑफ कप्स, फूल, हम्म, यही मैसेज आ रहा था मुझे। नाइट ऑफ पेंटिकल्स, हर्मिट। आपका डेस्टिनी नंबर थ्री हो सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। एट भी हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, लेकिन थ्री मुझे सबसे पहले दिखा किसी रीजन से, तो मैंने आपको बताया। Just a minute guys, okay. तो अब मैं लूंगी ये वाला deck, paint this sun back into your sky. Sun, Okay जी, देन यहाँ से देखेंगे कुछ cards. Soulmate, enlightenment, victim, discovery. Bring humor into your life. Practice visualization. यहाँ से देखते हैं क्या है फॉर यू. हे प्रभु, intuition, Shivling, create with love. इस डेक से मैं कार्ड निकाल चुकी हूँ, लेकिन फिर भी मुझे लगा एक कार्ड मुझे और चाहिए तो मैंने निकाला है। एक फाइनल कार्ड यहाँ से निकालेंगे, बाकी के कार्ड्स मैं बाद में निकालूंगी क्योंकि जगह ही नहीं बची, दिख ही नहीं रहे होंगे आपको। Ground yourself, okay, and family. All right guys, तो जिन्होंने भी, अ, पाइल टू को चूज किया है उनके लिए संदेश ये है। ओके, सो आप एक ऐसे इंसान हो जो कि बहुत, अ, जिसको, ओके, जिसको बहुत मजा मस्ती करना अच्छा लगता है। मतलब ऐसा माहौल मिले ना जहां पर बहुत उदासी है, लोग रो रहे हैं, परेशान हैं, एक दूसरे की शिकायत कर रहे हैं, झगड़े कर रहे हैं, एक दूसरे के लिए बुरा बोल रहे हैं एंड, uh, बहुत नफरत है या बहुत डार्कनेस है, निगेटिविटी है, तो वो जगह ना आपको जमेगी नहीं। आपको ऐसे लोग पसंद हैं जो हंसते खिलखिलाते रहें, भले ही लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं फिर भी ऐसा, क्योंकि आपका भी नेचर कहीं ना कहीं वही है। अब आपकी लाइफ में चैलेंजेस कम नहीं है। तो मैं देख रही हूँ कि अगर आपका कोई बिजनेस है ना तो हमेशा कोई ना कोई कंपटीशन लगा ही रहता है। सो आपको हर वक्त ये सोचना पड़ता है कि इस कंपटीशन में आप आगे कैसे निकलें।
ऐसा। तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम तो होती है ना, हर बार ये सोचना कि अब क्या नया किया जाए। आप आप कोई भी बिजनेस करते हो या जॉब करते हो, लगता है कि ठीक है अभी मैं सेटल हो गया, सेटल हो गई, अभी आगे का देखना है, क्या प्लानिंग करनी है, लेकिन ये लोग कंपटीशन आ गया, अब उनसे लड़ते फिरो, फिर आगे निकलो, फिर अपनी पोजीशन बनाओ, फिर यही करते करते कहीं ना कहीं लगता है कई बार कि इसी में जिंदगी चली जाएगी लगता है। बट उसके बाद भी आप हंसते खेलते रहते हो क्योंकि वो नेचर है आपका। आपकी स्माइल भी बड़ी प्यारी है और मैं देख रही हूँ आपको झुंड में रहना भी पसंद है, आपको फ्रेंड्स बनाना पसंद है एंड केयर भी आप बहुत करते हो, फ्रेंडशिप के लिए कुछ भी करोगे वाला नेचर है आपका। फैमिली को भी बहुत ज़्यादा मानते हो, फैमिली का भी ख्याल रखते हो एंड फैमिली बनाने का भी शौक है। मतलब आपका नेचर ऐसा है कि आप अगर किसी और फैमिली से मिलते हो, किसी अनजान से भी मिलते हो ना, तो दो मिनट्स लगेंगे आप उनके फेवरेट बन जाओगे। ऐसा वो माहौल आपको पसंद है। और ये माहौल कैसे आप मेंटेन रख पाते थे अब तक? आ, काम के साथ साथ घूमना फिरना भी आपका होता था, ऐसे करके रख पाते थे। ट्रैवल बहुत आपने किया है और अगर नहीं किया है तो करने की जरूरत है। अगर आप ट्रैवल नहीं करते थे तो ट्रैवल रिलेटेड कुछ तो वीडियोस वगैरह देखते रहते होंगे या बहुत चीज जगहों की आपको जानकारी होगी। कुछ तो आपके एक्टिविटीज ऐसे थे जिसमें या तो आपका बाहर निकलना हो जाता था, घूमना फिरना, एक्सप्लोर करना हो जाता था फिजिकली। अगर फिजिकली नहीं होता था तो ऐसे ही ऑनलाइन आप चीज़ों को देखना, परखना, उन पर रिसर्च करना, लोगों के साथ में अपनी जानकारी शेयर करना, वो रहता था आपका, जो कि अभी हाल फिलहाल में रुक चुका है किसी वजह से। अगर आपकी अभी दो से तीन साल पहले शादी हुई है तो I think उसके बाद से ये रुक गया है। अगर शादी नहीं हुई है, अभी अनमैरिड हो, तो मे बी आपकी जॉब की वजह से ऐसा हो गया है। ऐसा लग रहा है देखकर कि आप एक ऐसे इंसान हो जिसको मुक्त रहना पसंद है, जिस, जिसको फ्रीडम चाहिए, और आप मुझे लग रहा है किसी पर डिपेंड हो गए हो, या तो किसी व्यक्ति पर या सिचुएशन पर। आपको ऐसा लग रहा है कि अगर आप हैंडल नहीं करोगे तो कुछ कैसे होगा, जैसे दुनिया का भार आप पर है, जिसकी वजह से आपका जो नेचर है ना चीजों को डिस्कवर करने का, रिसर्च करने का, एक्सप्लोर करने का एंड अपने आप को जानने का, दूसरों को जानने का, वो सब कुछ कहीं ना कहीं रुक गया है। आपने कुछ सालों से मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी इंट्यूशन को भी सुनना बंद कर दिया। इससे पहले आप अपनी इंट्यूशन को सुनते थे और हो ना हो अगर आपके व्हाट्सएप पर पोस्ट जो भी स्टेटस वगैरह देखी जाए तो शायद इंट्यूशन से जुड़ी हुई ज़्यादा ही होती थी, या अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हो तो स्पिरिचुअलिटी से जुड़ी पोस्ट वगैरह आप डालते रहते थे, स्टेटस वगैरह लगाते रहते थे। अभी हाल फिलहाल में वो भी बंद है।
बहुत से लोगों के लिए तो मैं ये कह सकती हूँ कि हो सकता है आपने व्हाट्सएप का डीपी चेंज नहीं किया बहुत टाइम से, या आपको सेल्फी वगैरह लेने का शौक था तो वो भी आपने अभी साइड में ही रखा है। तो कुछ कुछ करके आप जिस दिशा में थे, जैसा आपका लाइफ स्टाइल था पहले वाला, वो ज़्यादा बेहतर था, बल्कि बहुत बेहतर था, तो वो रोक दिया आपने और एक नई दिशा में आप चल दिए जहां पर ढेर सारी टेंशन है, परेशानी है और कहीं ना कहीं आप विक्टिम मोड में आ गए हो कि इतना सारा भार है, मुझे देखना है, क्या करना है, कैसे करना है। आपका पता है आपकी जर्नी में अभी बहुत सारे soulmate से मिलना आपका लिखा हुआ है। अब soulmate से मतलब ये नहीं है जिनसे शादी होती है, soulmate कोई भी हो सकता है, आपके फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, आपके फैमिली में सोलमेट्स होंगे, ठीक है। तो जब भी मैं soulmate की बात करती हूँ लोगों को लगता है कि प्यार वाली बात कर रही हूँ। नहीं, soulmate से हमेशा शादी का ही कनेक्शन, लव कनेक्शन ही नहीं होता, फ्रेंड्स भी होते हैं सोलमेट्स, ठीक है। तो कई soulmate से आपका मिलना भी है बाकी, उनसे मिलने के बाद में आपकी जो जर्नी है वो कंप्लीट होगी, आपका रिसर्च कंप्लीट होगा। किसी पर तो आप रिसर्च कर रहे हो, मुझे नहीं पता कि आप पीएचडी वगैरह कुछ कर रहे हो या फिर पता नहीं कुछ तो आप कर रहे हो जहां पर आपको बहुत कुछ जानना है और लोगों के साथ में शेयर करना है, तो वो वो कहीं ना कहीं रुक गया है, वो स्पीड नहीं रही। हो सकता है अभी भी कर रहे हो लेकिन वो वाली स्पीड नहीं है जो पहले थी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बोला गया है कि थोड़ा घर से निकलो या थोड़ा एक्सप्लोर करो। जिस तरीके की लाइफ स्टाइल पहले थी ना, वही लाइफ स्टाइल लेकर आओ। आप जो भी करते थे, घूमते फिरते थे, एक्सप्लोर करते थे, फ्रेंड्स के साथ मिलते थे, मेडिटेशन करते थे, इंट्यूशन को सुनते थे, डिस्कवर करने का हमेशा आपका एक वो मोड रहता था कि मुझे ये भी जानना है, वो भी जानना है, वो आप करिए। स्पेंड टाइम विद फ्रेंड्स, फिर से वही एनर्जी आ गई जो मैंने अभी आपको बोला कि फ्रेंड्स के साथ मिलिए, बात करिए। आपको वापस से आपके फ्रेंड्स के साथ में मिलना है, पार्टी करनी है, टाइम स्पेंड करो। ऐसे अपनी लाइफ को ना मून एनर्जी में मत ले जाओ कि सिवाय चिंता के कुछ है ही नहीं। ओके, जो होना है वो हो जाएगा, आप मेहनत करो, उसका फल आपको मिलेगा जरूर, तो उसकी वजह से रुको मत। हेल्थ चेकअप में भी आप मेडिकल फील्ड से हो, डॉक्टर हो सकते हैं आप, डेंटिस्ट हो सकते हैं आप। मैं सुना है आप लोगों का टाइम बहुत ज्यादा चला जाता है इसी सब में, पेशेंट्स को देखने में, और है आपका लाइफ स्टाइल हेक्टिक है क्योंकि मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं उनके जरिए मुझे पता है। तो अपने लिए भी टाइम निकालो, दूसरों का हेल्थ चेकअप करते करते ऐसा ना हो कि आपके लिए प्रॉब्लम आ जाए, राइट। तो थोड़ा सा टाइम आपको निकालना है, अपने फ्रेंड्स के साथ घूमना फिरना करो थोड़ा, और अगर आपको हेल्थ चेकअप की नीड है तो वो करवा के आओ, वो भी है एक तरीके से मैसेज आपके लिए। कनेक्ट विथ क्रिस्टल्स, थोड़ा क्रिस्टल्स का यूज करो। मेडिटेशन करते हो तो अगर मेडिटेशन करने में टाइम ज्यादा लगता है तो क्रिस्टल्स की हेल्प ले लो, ये अपने रूटीन में आप ऐड कर सकते हो। सो आपके लिए डिफरेंट डिफरेंट चीजें नहीं है। क्रिएट आर्ट, अगर आपको आर्ट वगैरह करना, आई मीन पेंटिंग वगैरह करना बहुत पसंद है तो वो अपने रूटीन में ऐड करो। संडे का दिन रख लो, संडे के दिन में आपने कुछ तो क्रिएट करना है। अगर आपको स्केचिंग पसंद है तो, पेंटिंग पसंद है तो, कुकिंग पसंद है तो, कुछ भी करना, क्राफ्टिंग पसंद है तो ये सारी चीजें करना, फ्रेंड से मिलना, मेडिटेशन करना, स्विमिंग करना। अगर आपको स्विमिंग करना बहुत पसंद है तो वो करो, वो करो। आई थिंक बहुत दिनों से आपने नहीं कर रखी है, पहले मे भी आप करते हो लेकिन अभी आप नहीं कर रहे हो, और ये बहुत अच्छा योगा है, पता है, स्विमिंग, तो आपको करना है। अपने रूटीन में ये ऐड करो। अगर ये चीजें आपने निकाली हैं, वापस से जीना सीखो, घसीटो मत लाइफ को। A wonderful surprise is coming, something entirely new awaits you. तो कुछ बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा आपके जीवन में आने वाला है, क्योंकि आप हो एक मैजिशियन, ये मैजिशियन की एनर्जी है। ओके, आपको मैजिशियन बनना है। You are unique, be brave, a little crazy, but be yourself. थोड़े से क्रेजी बन जाओ, थोड़े से बहादुरी, थोड़ा सा बहादुरी दिखाओ, लेकिन जो हो वो बनकर निकलो। अपने आप को चेंज मत करो। आपके चेंज करने की वजह से ना, अभी आप देख रहे हो कि देख रहे होगे कि काम बहुत अटकते हैं, आगे नहीं बढ़ते, क्योंकि आप जो हो वो आप नहीं रहे, आप दूसरे ही बन गए हो। तो जो चीजें पहले कर रहे थे उस हद तक भले ही ना करो। अगर आपका एवरीडे जाना होता था तो वो तो मे बी पॉसिबल नहीं हो पाएगा, अभी काम है, अगर आप मैरिड हो, अगर आपके बच्चे बच्चे हैं तो नहीं हो सकता, लेकिन थोड़ा तो करो, बिल्कुल बंद नहीं करना है। बंद कर दोगे तो दिक्कत हो जाएगी। ओके, तो थोड़ा सा ये चेंज लेकर आने का है। सो गाइस, ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपकी रीडिंग पसंद आई हो, क्योंकि यहाँ पर ढेर सारे अलग-अलग मैसेजेस नहीं थे, एक ही मैसेज था कि आपको आपकी लाइफ स्टाइल को वैसा बनाना है जैसे पहले थी, और अगर पहले ऐसी नहीं थी तो ये चेंजेस लेकर आने हैं। घूमना है, फिरना है, फ्रेंड से मिलना है, मेडिटेशन करना है, एक्सप्लोर करना है, इंट्यूशन की सुनना है, ये सारी चीजें करना है। खुद से कनेक्ट हो और वो करो जो करना अच्छा लगता है। ओके, ये मत सोचो कि काम बहुत है तो वो दिन चले गए, अब तो क्या, ऐसा नहीं है। वो दिन वापस से आ सकते हैं अगर आप लाओगे तो। तो हर दिन पहले जैसा नहीं हो सकता, लेकिन एक दिन तो हफ्ते का हो सकता है ना। थोड़ा आपको अपना बचपन याद करने का मौका मिले, आप थोड़ी मस्ती करो, राइट? तो थोड़ा सा वो मस्ती मजा ऐड करना है। ओके, और बड़े, बहुत बड़ी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस यही छोटी सी प्रॉब्लम, क्योंकि नेचर आपका वैसा है, आप उसके अगेंस्ट चल रहे हो। नेचर है आपका घुल घुल मिलकर खेलने कूदने का, लेकिन आप बहुत ज्यादा सीरियसनेस लेकर आ गए हो आपकी लाइफ में, तो जम नहीं रहा, <laughs> ऐसा है। ऑलराइट, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करिए तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये वाला कार्ड तो चलिए देख लेते हैं आपको क्या चेंजेस बनाने हैं, क्या चेंजेस लेकर आने हैं आपके लाइफ स्टाइल में, ताकि आप पॉजिटिव रह सकें और आपकी मैनिफेस्टेशन को आराम से पूरा कर सकें और खुश रह सकें। <laughs> Okay. Page of Wands, the Empress, Ace of Cups, Seven of Swords. Transform worrisome thoughts. Examine unfinished business. Okay. एक कार्ड और यहाँ से ले लेती हूँ। Identify change. Full moon, emotional healing. Okay जी, रिलेशनशिप हार्मनी, ग्रोथ की भी एनर्जी है यहाँ पर, विजडम भी है। ओके, मैं यहाँ से भी लूंगी। Make the change, stars, forgive. Mm-hmm. Dance, make a meal. बाकी के कार्ड्स मैं निकालूंगी बाद में, कि और सारे कार्ड्स निकालूंगी तो दिखेंगे ही नहीं फिर। तो क्या चेंजेस लाने हैं आपने आपके लाइफ स्टाइल में? हम्म, ऑलराइट गाइस, तो जिन्होंने भी कार्ड नंबर थ्री को चूज किया है, मैसेज उनके लिए ये है कि आप ना अपने फेमिनिन साइड से थोड़ा भाग रहे हो किसी रीजन से। आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी हाल फिलहाल में जो बड़ी प्रॉब्लम आपकी लाइफ में चल रही है जिसकी वजह से आप ये रीडिंग देख रहे हो, वो एक तो ये है कि आ, आप लोगों को कुछ भी बोलते हो तो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाती हैं। दूसरा, जिनसे आपको प्यार चाहिए आपको प्यार नहीं मिल रहा। हो सकता है कि आप एक रिलेशनशिप में हैं जहां पर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सामने वाला आपको प्यार दे, क्योंकि आपको बस वही चाहिए, आपको ये लगता है कि मुझे बस वही चाहिए और वही आपको नहीं मिल रहा। और दूसरा ये कि मिसअंडरस्टैंडिंग जो मैंने पहले ही आपको बता दी, ये इस वजह से है क्योंकि आपका जो वो साइड है ना, फेमिनिन साइड जो कि नर्चर करता है, लोगों को प्यार देता है, वो साइड दिखाई नहीं दे रहा, या आप दिखाते हो तो लोगों को लगता है कि ये बस एक ड्रामा है। मन से आपको महसूस नहीं होता, किसी की तकलीफ आप महसूस नहीं करते, किसी को आप प्यार नहीं करते। आ, जो शब्द आप बोलते हो बहुत फॉर्मल है एंड सब ऊपर ऊपर का है, कुछ ऐसा सा, कुछ ऐसी इमेज आपकी बन रही है किसी वजह से, ठीक है। जिनसे आप प्यार चाहते हो ना, जिनके साथ में रिलेशनशिप में हो, उनको भी ऐसा लगता है जैसे आपके अंदर, हाँ अभी शब्द याद आया, आपके अंदर करुणा नहीं है। <laughs> ऐसा किसी के लिए भी, इंसानों के लिए भी नहीं, एनिमल्स के लिए भी नहीं, किसी के लिए भी नहीं है। तो आप बहुत ही कठोर हो और बहुत ही स्वार्थी हो, ऐसा लोगों को लगता है। मैं नहीं बोल रही आपको, और आप हो भी नहीं, लेकिन लोगों को ऐसा लगता है। बट हो नहीं आप स्वार्थी, लेकिन कुछ तो आपका बिहेवियर ऐसा है जो कि आप चेंज नहीं करना चाहते, जिसके चलते आपकी इमेज ऐसी बन रही है। तो आपके इंटेंशन में कमी नहीं है, लेकिन आपके बिहेवियर में थोड़ी सी है। तो अगर आप उसको थोड़ा चेंज करने की कोशिश करोगे ना, तो इससे काफी सारे आपके काम बनेंगे। ओके, अब रूटीन में आपको क्या लेकर आना है, जो कि मैंने आपको बत, आ, बोला, जो आपने टाइटल में देखा होगा कि लाइफ स्टाइल में क्या चेंजेस करने हैं जिनसे कि ये सुधार हो। तो पहला चेंज तो ये करना है कि अभी हाल फिलहाल में कम से कम ये आप 21 दिन करके देख लो कि आपको पानी थोड़ा ज्यादा से ज्यादा पीना है। मे बी आप पानी नहीं पी रहे और आपके लिए फुल मून की एनर्जी आई है, which means emotionally कहीं ना कहीं आपका थोड़ा अप एंड डाउन हो रहा होगा। कभी बहुत ज्यादा इमोशनल हो, कभी बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल हो, कभी बहुत अच्छा सोच रहे हो, कभी बहुत गुस्सा आता है। गुस्से में बहुत सारे काम आप कर जाते होगे, और गुस्सा भी ऐसा है जो हर्ट होने के बाद आता है, लेकिन आप हर्ट हो वो नहीं दिखता, गुस्सा आपका दिखता है। तो आपको ज्यादा से ज्यादा पानी पीना है, जो कि बहुत जरूरी है आपके लिए। तो मे भी आप पानी नहीं पी रहे हो, ठीक है, ये तो पानी पियो। दूसरा, आप हो सके तो मून स्टोन या फिर पर्ल ले लो, और उसके साथ आपने हफ्ते में वैसे तो मैं कहूंगी एवरीडे, हफ्ते में तो क्या हर दिन करो मेडिटेशन उसके साथ, नहीं तो वीकेंड पर कर सकते हो कि संडे का दिन अगर आपका रहता है ना खाली, तो उस दिन आपने मून स्टोन या पर्ल अपने हाथ में ले लिया, मून लाइट के सामने बैठ गए और आपने या तो ये मंत्र चैंट करने लग जाओ, ओम नमो नारायणी, फिर से रिपीट कर देती हूँ, ओम नमो नारायणी, ये मंत्र आप चैंट कर लो 108 बारी, या फिर जस्ट ऐसे ही ओम करके मेडिटेशन कर लो। ये अपने रूटीन में शामिल करो ताकि आपका जो फेमिनिन साइड है वो भी लोगों को दिखाई दे। फेमिनिन साइड करुणा से, प्यार से भरा होता है, मतलब कि माँ, माँ का साइड। तो आपके अंदर लोगों को पिता का साइड तो दिखता है, माता का नहीं दिखता। आप मेल हो या फीमेल, दोनों के ही अंदर ये होने चाहिए, बैलेंस होना चाहिए, तो वो दिख नहीं रहा। और इसी की वजह से जो प्यार आप चाहते हो ना लोगों से या किसी भी एक व्यक्ति से, वो प्यार आपको मिल नहीं रहा, क्योंकि यूनिवर्स आपको बता रही है कि जैसा आपको अभी वो तड़प सी लगती है ना, ऐसे ही दूसरों को भी लगता है आपके साथ। ये चीज है। ओके, तो आप ये तो उपाय कर लो जो मैंने आपको बताया है, ओम नमो नारायणी करके 108 बार करके आप चैंट कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं मून लाइट में बैठकर पर्ल या मून स्टोन के साथ। आ, पानी पी सकते हैं ज्यादा से ज्यादा। और तीसरा जो काम आप कर सकते हो वो ये कि आप किसी थेरेपिस्ट से मिल सकते हो जो कि आपकी इमोशनल हीलिंग कर दे। ठीक है, किसी हीलर या थेरेपिस्ट से आप मिलो, आपके लिए बहुत जरूरी है। बहुत सी चीजें हैं जो आपको डिस्कस करनी है उनसे और वो आपको सोल्यूशन देंगे। एंड हो सके तो अपने लुक्स पर भी थोड़ा काम करो। आ, हर दिन या वीकेंड पर थोड़ा अपना लुक चेंज करके आ, खुद को देखा करो थोड़ी देर शीशे में, आपको अच्छा लगेगा। अभी मैं ये चीज बोल रही हूँ, बहुत से लोग कहेंगे ये क्या पागलपंती है, लेकिन जिन्होंने किया है उनको पता होगा <laughs> ये काम करता है। थोड़ा जो जिस तरीके के भी आप ड्रेसेस पहनते हो ना, वो ड्रेसेस साइड में करके थोड़ा अलग कुछ ट्राई करो। हेयर स्टाइल अपना बना सकते हो, हेयर कलर आप कुछ नया ट्राई कर सकते हो, ज्वेलरी नया ट्राई कर सकते हो, या कुछ भी जो आपको अच्छा लगे, जो नया आपने करना है। ऐसे मैंने एक बार आपको बोला था कि लोग ज्यादातर ब्लैक कलर का ही आईलाइनर लगाते हैं, मैंने ब्राउन लगाना शुरू किया था। तो इस तरीके से चीजें आप कर सकते हो, मैं भी करती हूँ अच्छा महसूस करने के लिए। और डांस करना एंड खाना बनाना, मे भी आपको ये अच्छा लगता हो, मे भी आप स्वीट बहुत अच्छा बनाते हो, मे भी आप खाना वैसे भी बहुत अच्छा बनाते हो। जैसे यहाँ पर जो भी सामान मुझे दिख रहा है ऐसा लग रहा है सांभर बनने वाला है <laughs> या सैंडविच बनने वाला है। आ, तो मे भी आपको ये चीजें बनाना पसंद हो तो वो आप कर सकते हो हफ्ते में एक बार। इससे कहीं ना कहीं आपकी हीलिंग होगी, आपका ध्यान भी इधर उधर थोड़ा जाएगा, एक जगह पर टिका नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पर भी वही है आइडेंटिफाई चेंज। ये जो कार्ड है ये भी वही बताता है कि हल्के फुल्के चेंजेस आपको अपने दिनचर्या में लेकर आना है। जो रूटीन आपका है ना उससे थोड़ा हटके काम करो। और अगर आपको डांस करना पसंद है तो डांस करो, ये हर दिन आप कर सकते हो, पाँच मिनट टेन मिनट्स आप इसको दे सकते हो, नहीं तो वीकेंड पर कर सकते हो। अगर आपने ये अपने लाइफ स्टाइल में ऐड कर लिया, जो जो चीजें मैंने आपको बताई हैं, ट्रस्ट मी, लोग आपको समझने भी लगेंगे और जिनसे आपको प्यार चाहिए उनसे प्यार भी आपको मिलने लग जाएगा। मुझे पता नहीं क्यों बार बार ये लग रहा है कि कोई तो है जिसको आप बहुत पसंद करते हो और आप चाहते हो कि वो भी आपको प्यार करें, पसंद करें, प्यार करें, लेकिन वो हो नहीं पा रहा। आ, हम्म, यहाँ पर भी वही एनर्जी आ गई। प्लीज आप किसी थेरेपिस्ट से एक बारी मिल लें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ओके, तो आप चाहें तो सिटिंग्स ले सकते हैं उसकी, नहीं तो जैसे आपको ठीक लगे, लेकिन आप थेरेपिस्ट से मिल लो। और आपके लाइफ स्टाइल में क्या कुछ चेंज करना है वो मैंने आपको बता ही दिया। ओके, अगर ये लव कनेक्शन को लेकर है कुछ, आप परेशान हैं, तो लुक इनसाइड योरसेल्फ का कार्ड आया है, examine that is causing you to feel this way. क्यों ऐसा लग रहा है, क्यों इसकी नीड लग रही है, थोड़ा जानने की कोशिश करें। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं देन वही है, थेरेपिस्ट से आप पूछें। और दूसरा यहाँ पर कार्ड है आपके लिए फ्रेंडशिप का, nurture the bond of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. तो कहीं ना कहीं आपके रिलेशनशिप में फ्रेंडशिप की कमी है, जिसकी वजह से भी आपके रिलेशनशिप में इश्यूज हैं। तो हो सकता है कि यही रीजन है, या फिर हो सकता है कि कुछ और रीजन हो। आप अपने थेरेपिस्ट से मिलो, बात करो, डिस्कस करो क्या प्रॉब्लम्स चल रही हैं, और वो आपको हेल्प करेंगे। नहीं तो अपने रिलेशनशिप में फ्रेंडशिप लेकर आए, तो इससे आपको काफी ज्यादा, अ, सुधार देखने को मिलेगा, अचानक से देखने को मिलेगा। ओके, डोमिनेटिंग साइड जो आपकी है ना, उसको साइड में रखने की जरूरत है फॉर नाउ, अगर आप चाहते हो कि आपके गोल्स आप अचीव कर पाओ तो। अगर आप नहीं करते हो, जिद पकड़े रहते हो, तो एनर्जी जैसी है वैसी ही रहने वाली है। ठीक है, ऑल राइट गाइस, सो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करें तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks a lot, bye bye.